Hello students, welcome to the channel. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आज हम आपके लिए लेकर आए हैं B.Com Entrance का एक सैम्पल पेपर। भाई जो हमने आज तक तैयारी की है, इतनी मेहनत से हमने सब कुछ प्रिपेयर किया है, तो अब उसको अगर एक बार टेस्ट कर लिया जाए तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। और टेस्ट करने का तरीका क्या है कि भाई जो मैं question paper आपको दे रहा हूँ उसको आपको पूरी मेहनत और ईमानदारी से सॉल्व करना है और बिल्कुल वो फील लेकर आनी है जैसे आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हैं। तो जल्दी से एक आप ईयरफोन लीजिए, एक खाली कमरा देखिए और ईयरफोन लगाइए अपने कानों में और स्टार्ट हो जाइए। और आपको क्या करना है कि भाई एक ब्लैंक पेपर लीजिए, उसमें एक से लेकर हंड्रेड तक क्वेश्चन के नंबर लिख लीजिए और जब मैं आपको क्वेश्चंस दिखाऊंगा तो हर क्वेश्चन के सामने आपको उसका करेक्ट आंसर लिखना है। और जब आप पूरे हंड्रेड क्वेश्चंस कर लेंगे तो लास्ट में आपको मैं बताऊंगा कि हर क्वेश्चन का सही आंसर क्या होना चाहिए। उसके अकॉर्डिंग आप अपने आंसर्स को चेक कीजिएगा और हर गलत चार क्वेश्चंस के बदले में एक नंबर माइनस करने के बाद हमें बताइएगा कि आपका स्कोर कैसा रहा। तो टेस्ट स्टार्ट करने से पहले आप सभी इस वीडियो का लिंक अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दें और उनसे कह दीजिए कि भाई सभी लोग हमें ज्वाइन कर लें, टेस्ट बस स्टार्ट होना ही वाला है। और आपको जब तक क्या करना है कि जैसा कि हमने आपसे कहा कि भाई वन से लेकर हंड्रेड तक मार्किंग कर लीजिए, क्वेश्चन के नंबर लिख लीजिए और question paper आपके सामने आने वाला है। जो आपके थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं उनके लिए आपको अप्रॉक्सीमेटली वन मिनट मिलेगा और जो आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस होंगे उनके लिए अप्रॉक्सीमेटली वन पॉइंट फाइव मिनट आपको दिया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो भाई फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, to take the bull by the horn means to punish a person severely, to grapple courageously with a difficulty that lies in our way, to handle it by a fierce attack, to bypass the legal process and take action according to one's own whims. जैसा कि मैंने आपसे कहा कि हर क्वेश्चन के लिए अप्रॉक्सीमेटली वन मिनट आपको मिलेगा, तो अच्छी तरह सोचिए और अपनी आंसर शीट पर लिख लीजिए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए।
आई होप आप सभी ने इसका बिल्कुल सही आंसर लगा लिया होगा। वो लास्ट में आपको बताया जाएगा जब की प्रोवाइड की जाएगी, फिर आप चेक कीजिएगा कि आंसर आपका सही है या नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। तो भाई क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास है, to talk one's head off means to talk loudly, to talk in whispers, to talk oneself, to talk excessively. Take your time, बहुत आराम से सोच समझ के सॉल्व कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हमसे कह रहा है कि last evening I was held up at the meeting. तो इसमें हेल्ड अप का मतलब क्या है? केप्ट, डिटेन्ड, स्टॉप्ड या डिलेड? आपको बताना है कि यहां पर हेल्ड अप का मतलब क्या है, केप्ट, डिटेन्ड, स्टॉप्ड या डिलेड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है I have a problem to square up with the manager. तो यहां पर स्क्वायर अप का मीनिंग क्या है? वर्कआउट, कंसीडर, डिस्कस या फिर settle. A workout, B consider, C discuss या फिर D settle. I have a problem to square up with the manager. जो आपका एंट्रेंस का सिलेबस है बिल्कुल उसी के अकॉर्डिंग ये पेपर डिज़ाइन किया गया है। 25 क्वेश्चंस यहाँ पर इंग्लिश के आपको दिए जाएंगे। बहुत आराम से सोचिए और फिर उसको सॉल्व कीजिए।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव है, he teaches us grammar, the alternative which best expresses the above sentence in the passive voice is grammar is taught to us by him, we are being taught grammar by him, grammar is being taught to us by him, या फिर we are taught grammar by him. बताइए कौन सा आंसर यहां पर सही होना चाहिए। पैसिव वॉइस में आपको कन्वर्ट करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, life history of a person written by that person is known as topography, biography, autobiography या फिर flexography. Life history of a person written by that person himself. Life history of a person written by that person is known as topography, biography, autobiography या फिर फ्लेक्सोग्राफी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन है, a government run by a dictator is called democracy, autocracy, bureaucracy या फिर aristocracy. A government run by a dictator, democracy, autocracy, bureaucracy या फिर एरिस्टोक्रेसी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 8 है, we haven't had dash news from our client. Some, any, no या none. We haven't had dash news from our client. Some, any, no या नन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 9 है, 10 years ago I dash sitting in a small dirty office facing the river. Was, sat, had been या have been. 10 years ago I dash sitting in a small dirty office facing the river. Was, sat, had been या फिर हैव बीन। चलिए क्वेश्चन नंबर 10 देख लेते हैं। Do not bite off more than you can dash. Digest, chew, taste, swallow. Do not bite off more than you can dash. Digest, chew, taste, swallow. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 है, they borrowed a bike so it would be easier to dash the country area. Get on, get around, get in या get up. They borrowed a bike so it would be easier to dash the country area. Get on, get around, get in या फिर गेट अप।
बहुत अच्छी तरह से देखकर, सोचकर, समझ के मार्क कीजिए। ये बिल्कुल ना समझना कि Sample Paper है, उल्टा सीधा सॉल्व कर लेते हैं। बहुत अच्छी तरह ईमानदारी के साथ, बिल्कुल ये सोचकर जैसे आप एग्जामिनेशन हॉल में हो, बहुत ही अच्छी तरह मेहनत से सॉल्व कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 12 is the antonym of provocative is angry, soothing, dampening या motivating. Antonym of provocative, angry, soothing, dampening, motivating. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 13 is the insects are a great nuisance dash us, for, with, at या around. The insects are a great nuisance dash us, for, with, at या अराउंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 14 है dash English is an international language, the, no article, an या a. Dash English is an international language, the, no article, an या ए। I know आप सभी लोग बहुत अच्छी तरह कर रहे हैं, इसी तरह मेहनत से करते रहें।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है, I do not care dash you go dash stay. I do not care dash you go dash stay. Either whether, whether or, but and, though, not only. दो यहाँ पर ब्लैंक्स हैं और दो दो वर्ड्स यहाँ पर दिए हुए हैं, तो आपको देखना है कि कौन सा सही ऑप्शन यहाँ पर है जिसके दोनों वर्ड से ये सेंटेंस कंप्लीट सेंस दे पाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 16 है, the passive voice of the sentence the dog bit the man is. The dog bit the man is the man was bit by the dog, the man had been bitten by the dog, the man was bitten by the dog, या फिर the man has been bitten by the dog. Passive voice में आपको कन्वर्ट करना है। The dog bit the man ये आपको गिवन है एक्टिव वॉइस में, इसको आपको पैसिव में कन्वर्ट करना है। चार ऑप्शंस आपके पास हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है, nobody dash what will happen next. Nobody dash what will happen next. Know, will know, had known या knows. Know, will know, had known या knows. Nobody dash what will happen next.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है one who knows many languages, linguist, polyglot, stylist या फिर debater. One who knows many languages, उसको आप क्या कहेंगे? लिंग्विस्ट, पॉलीग्लोट, स्टाइलिस्ट या फिर डिबेटर। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन वाला क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Loud enough to be heard, क्या कहेंगे इसको? एडिबल, ऑडिबल, एलिजिबल या फिर invincible. Loud enough to be heard, edible, audible, eligible या इनविंसिबल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, identify the error. He has been working here for some times, इसमें क्या गलती है? Has been working here for some times या फिर here for. इस सेंटेंस में किस जगह पर गलती है वो आपको बताना है। He has been working here for some times, has been working here some times या फिर here for.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, his speech was too long, he should have dash it. Shortening, short, shortened या shortest. His speech was too long, he should have dash it. Shortening, short, shortened, shortest. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The government wing responsible for making rules, क्या कहेंगे उसको? जुडिशरी, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव या फिर court. The government wing responsible for making rule, judiciary, legislature, executive या फिर कोर्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है, intimidation by threat is called coercion, collision, confusion या फिर correction. Intimidation by threat is called coercion, collision, confusion या फिर correction. Intimidation by threat.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The idiom at the drop of a hat means instantly, resting on a hat, seriously या फिर authorised. At the drop of a hat means instantly, resting on a hat, seriously या फिर ऑथराइज्ड। आप लोग कमेंट सेक्शन में भी अपने आंसर दे सकते हैं। साथ में आप लोग मुझे बता सकते हैं कि आपको अब तक के जो क्वेश्चंस हैं उनका लेवल कैसा लगा, ज़्यादा इजी थे, हार्ड थे या फिर मॉडरेट लेवल के थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्वेंटी फिफ्थ और लास्ट क्वेश्चन है हमारे इंग्लिश वाले सेक्शन का। The synonym of synonym is antonym, substitute, opposite या फिर condemn. The synonym of synonym is antonym, substitute, opposite या फिर कंडेम। जैसा कि मैंने आपसे कहा, आप लोग जो है कमेंट सेक्शन में भी अपने आंसर दे सकते हैं, लेकिन अपनी ANSWER KEY पे ज़रूर लिखते रहिएगा, क्योंकि मैच आप तभी कर पाएंगे जब आप ANSWER KEY पर लिखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, variance of first five natural numbers is. Variance बताना है आपको फर्स्ट फाइव नेचुरल नंबर्स का। 25 होगा, 20 होगा, 10 होगा या फिर 2 होगा। Variance of first five natural numbers is 25, 20, 10 या फिर 2।
सॉल्व कर ले आराम से, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन को देख के घबराया ना करो, बहुत आराम से सुकून से सॉल्व कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, Lorenz curve is used to depict skewness, dispersion, kurtosis या फिर all of the above. Lorenz curve is used to depict skewness, dispersion, kurtosis या फिर ऑल ऑफ द अबव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 आपसे कह रहा है, theoretically the best average in construction of index number is. Best average in construction of index number is arithmetic mean, median, harmonic mean या फिर geometric mean. Best average in construction of index number, arithmetic mean, median, harmonic mean या फिर ज्योमेट्रिक मीन। जितनी बार भी आपको ऐसा लगे कि इस question paper में ऐसा क्वेश्चन आया है जो आपने बहुत अच्छी तरह पढ़ा हुआ था, तो बहुत खुशी के साथ यस लिखकर सेंड कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है, statistics is the science of averages is a statement given by Bowley, Cowden, Kendall या Fishers. Statistics is the science of averages.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Probable error is dash into S E. Probable error is dash into S E. 0.6745, 0.6753, 0.6754 या फिर 0.6457। Probable error is dash into S E. बहुत आराम से सुकून से सोचिए, जो कुछ पढ़ा हुआ है ऐसा कुछ था नहीं था, बहुत अच्छी तरह सोचकर उसको मार्क किया कीजिए, किसी भी तरह की कोई जल्दबाजी नहीं है। बहुत टाइम है अभी, 2 घंटे पूरे होने में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 है, standard deviation is also known as. Standard deviation is also known as mean square, variance, root mean square या फिर dispersion. Standard deviation is also known as mean square, variance, root mean square या फिर डिस्पर्जन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। If both regression coefficients are 2 and 0.45 respectively, then the value of R will be 0.9, 0.3, 0.95, 0.03. If both regression coefficients are 2 and 0.45 respectively, then the value of R will be 0.9, 0.3, 0.95 या फिर 0.03.
आराम से सॉल्व कर लें, अभी भी टाइम है। B.Com entrance से रिलेटेड जो भी वीडियोस हैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, वो काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए। रिग्रेशन कोफिशिएंट्स गिवन है 2 एंड 0.45। आर की वैल्यू पूछी है, आर क्या होता है? कोरिलेशन, ठीक है ना। चलिए जल्दी कैलकुलेट कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 33 है, second moment about mean is standard deviation, variance, coefficient of variation या फिर range. Second moment about mean is standard deviation, variance, coefficient of variation या फिर range. Second moment about mean is standard deviation, variance, coefficient of variation या फिर रेंज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 34 है, for any distribution the median is 10, mode is 30 and mean square value is 20, then value of variance is. If for any distribution the median is 10, mode is 30 and mean square value is 20, then value of variance is 15, 10, 20 या फिर 30। मीडियन गिवन है, मोड गिवन है, मीन स्क्वायर वैल्यू गिवन है, वेरिएंस आपसे पूछा गया है कि भाई वेरिएंस कितना होगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 35 is 3 unbiased coins are tossed. What is the probability of getting at most 2 heads? 3 unbiased coins are tossed. What is the probability of getting at most 2 heads? 3 upon 4, 1 upon 4, 3 upon 8 या फिर 7 upon 8. At most 2 heads. 3 upon 4, 1 upon 4, 3 upon 8 या फिर 7 upon 8. सॉल्व कीजिए आराम से, फिर चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 36 is Gaurav said this lady is the wife of the grandson of my mother. Who is Gaurav to the lady? Father, grandfather, husband या फिर father in law. Gaurav said this lady is the wife of the grandson of my mother. Who is Gaurav to the lady? Father, grandfather, husband या फिर father in law. This lady is the wife of the grandson of my mother. Who is Gaurav to the lady? Father, grandfather, husband या फिर father in law.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। If Spain is written as 68512 and France is written as 795243, how is Africa coded as? 578915, 579845, 579145 या फिर 578945। जल्दी से सॉल्व कीजिए, फिर आगे चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। A shopkeeper purchased 200 bulbs for rupees 10 each. However, 5 bulbs were fused and had to be thrown away. The remaining were sold at 12 rupees each. Find the gain or loss percent. A shopkeeper purchased 200 bulbs for rupees 10 each. However, 5 bulbs were fused and had to be thrown away. The remaining were sold at rupees 12 each. Find the gain or loss percent. Profit होगा 17% का, लॉस 5%, प्रॉफिट 12% या फिर लॉस ऑफ 13%। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताते जाएं कि आपको क्या लगता है, क्वेश्चंस का लेवल आपको ज़्यादा हार्ड लग रहा है, इजी है या मॉडरेट लेवल के हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Complete the series 1 9 25 49 81 dash. 1 9 25 49 81 dash. इस डैश में क्या आएगा? 100, 121, 144 या फिर 169। 1 9 25 49 81 डैश। कमेंट सेक्शन में भी आप लोग आंसर दे सकते हैं और अपनी आंसर शीट पर तो लिखते ही रहिए क्योंकि चेक वहीं से होगा। जल्दी से सॉल्व कीजिए, बहुत ही अच्छा और इजी क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 है, flow is to river is proportionate to stagnant is to what? Rain, stream, pool या फिर canal. Flow, river, stagnant dash. Rain, stream, pool, canal.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 है, volume is to litre is proportionate to area is to dash, pascal, degree, hectare या फिर newton. Volume litre, area dash, pascal, degree, hectare या फिर न्यूटन। जो लोग हमारे साथ कनेक्टेड हैं और उनको ऐसा लगता है कि उनके कोई और फ्रेंड्स भी यहाँ पर होने चाहिए थे जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया है, तो आप लोग अभी भी चाहें तो उनको कॉल कर सकते हैं, उनसे कहिए कि हमें ज्वाइन कर लें, क्योंकि एंड टाइम पर कहीं 5-6 घंटे ख़राब करने से अच्छा है कि एक दो घंटे का अगर ये पेपर सॉल्व कर लेंगे तो इंशाल्लाह काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा उनके लिए। बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग ये पेपर डिज़ाइन किया गया है, तो अगर आप इस पेपर को अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं तो इंशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका सिलेक्शन बिल्कुल पक्का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए एक साथ दो क्वेश्चन यहाँ पर आपको दे देते हैं जिनके लिए टोटल आपको 2 मिनट के आसपास का टाइम मिलेगा। Deep shallow dawn is to dash, deep is to shallow, dawn is to dash, dusk, destroy, borrow and kill. Next question है K L M is to P O N proportionate to N O P is to dash, L M K, M L K, N M L या फिर के एल एन। आराम से सॉल्व कर लीजिए। दोनों क्वेश्चंस के लिए 2 मिनट के आसपास का टाइम आपको दिया जाता है। बहुत आसान क्वेश्चन है।
क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद अगर टाइम बच जाए तो हमें ज़रूर बताइएगा कि आपने अपनी एंट्रेंस की तैयारी कहाँ से की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 है, A is 40 metre south west of B, C is 40 metre south east of B, then C is in which direction of A? East, west, north east या फिर south. A is 40 metre south west of B, C is 40 metre south east of B, then C is in which direction of A? East, west, north east या फिर साउथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 है, Aruna ranks 12th in a class of 46, what will be her rank from the last? 35th, 40th, 34th या फिर 36th।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए दो क्वेश्चंस एक साथ, दो मिनट का time. The headquarters of IMF and World Bank are located at Geneva, Washington, New York या फिर न्यूयॉर्क एंड जिनेवा। और क्वेश्चन नंबर 47 है, which of the following countries is not a member of SAARC, S double A R C? Bhutan, India, Thailand या फिर मालदीव्स। दो क्वेश्चन है, दोनों को अच्छी तरह देखें। अगर एक में आपका टाइम बच जाता है तो उसको आप दूसरे में यूटिलाइज कर सकते हैं। जैसा कि हमने आपसे पहले भी कहा कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके कोई और फ्रेंड्स ऐसे हैं जो यहाँ पर कनेक्टेड होने चाहिए थे लेकिन नहीं है, तो आप उनको ज़रूर बुला लें। ये ऐसा गोल्डन चांस है आपके पास कि अगर आप आज इस पेपर में अच्छा परफॉर्म कर पाए तो काफ़ी ज़्यादा आपके चांसेस हो जाते हैं अपना एंट्रेंस को क्रैक करने के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 है, which Indian city has been chosen by the World Bank for setting up its back office operations? Which Indian city has been chosen by World Bank for setting up its back office operations? Bangalore, Chennai, Kolkata या फिर अलीगढ़। बैंगलोर, चेन्नई, कोलकाता या फिर अलीगढ़। अलीगढ़ से याद आया कि हमारे चैनल को अलीगढ़ का नंबर वन Commerce Channel बनाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहें।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए फिर से दो क्वेश्चंस आपके पास हैं, क्वेश्चन नंबर 49 और क्वेश्चन नंबर 50। इनको कीजिए, दो मिनट के आसपास का टाइम आपको दिया जाता है। Which one of the following organization is directly related to child welfare? WTO, WHO, UNICEF या फिर यूनेस्को। क्वेश्चन नंबर 50 है, गुलमर्ग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर है? हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, हरियाणा या फिर दिल्ली। अगर आपको इन टर्म्स की फुल फॉर्म पता है तो उसको जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। WTO, WHO, UNICEF और यूनेस्को। अपने जो आपके पास पेपर है उस पर लिख लीजिए कि आपको इनकी फुल फॉर्म, इनके हेडक्वार्टर्स पता होने चाहिए, उसको देख लीजिएगा एक बार। टेस्ट कंप्लीट होने के बाद आप उसको अच्छी तरह देख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसी तरह से भाई फिर दो क्वेश्चंस आपके सामने हैं, 51 और 52। The main aim of SAARC is regional cooperation, internal affairs, non alignment या फिर कंट्रोल क्रूड ऑयल। और 52 आपके पास है, the member of Lok Sabha hold office for a term of 4 years, 5 years, 6 years या फिर 3 years. Question number 51, main aim of SAARC. Question number 52, member of Lok Sabha hold office for a term of. आराम से कीजिए, दोनों क्वेश्चंस के लिए 2 मिनट आपके पास है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 53 is W W W was invented by Tim Berners-Lee, Adam Smith, Sir James Wilson या फिर Bill Gates. W W W was invented by. Comment section में डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म आप लोग ज़रूर लिखिएगा। फिलहाल इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। W W W was invented by Tim Berners Lee, Adam Smith, Sir James Wilson या फिर बिल गेट्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए एक और pair of questions, question number 54 और 55। In H T T P S, P stands for petrol, protocol, permanent या फिर पार्शियल। एच टी टी पी एस की फुल फॉर्म मेंशन कीजिए कमेंट सेक्शन में और आपको बताना है कि भाई पी जो है यहाँ पर पी का क्या मतलब है, एच टी टी पी एस। और क्वेश्चन नंबर 55 है, which of the following is a pair of Bretton Wood twins, IBRD and IDA, World Bank and IMF, RBI and SBI, SEBI and BSE. Pair of Bretton Woods twins. Comment section में इन सभी टर्म्स की फुल फॉर्म, इनके हेडक्वार्टर्स अगर किसी के हैं और कब ये बने थे, डेट ऑफ एस्टेब्लिशमेंट ज़रूर लिखिएगा। यहाँ पर आपके भाई क्वेश्चंस जो मैंने दिए हैं इनके साथ साथ बाकी भी नॉलेज चेक होती जाएगी। जो कुछ आपने पढ़ा है आज सब निकाल दीजिए। दो क्वेश्चंस का पेयर था आपके लिए, जल्दी से कीजिए। इसी के साथ आपका जीके वाला पोर्शन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा और स्टार्ट करेंगे हम अकाउंट्स वाला सेक्शन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 56 है, X and Y are partners sharing profits in the ratio of three is to one. They admit Z as a new partner who pays rupees 4000 as goodwill. The new profit sharing ratio being 1:2:1 among X, Y and Z respectively. The amount of goodwill will be credited to X and Y as rupees 1000 and 3000 respectively. X only, Y only, Z only. X और Y दो पार्टनर्स हैं जिनका रेशियो दिया हुआ है three to one. They admit Z as a new partner who pays rupees 4000 as a goodwill and the new profit sharing ratio is 1:2:1. The amount of goodwill will be credited to X and Y as 1000 and 3000 respectively. X only, Y only या फिर Z only. देखिए क्वेश्चन आपके सामने आते ही आपका टाइम स्टार्ट हो जाता है, तो क्वेश्चन को जल्दी से रीड करके और फ़ौरन सॉल्व करना स्टार्ट कर दिया कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 57 है, what will be the return on investment if net profit after interest and tax is rupees 6 lakh, 10% debentures rupees 10 lakh, tax rate is 40% and capital employed is rupees 80 lakhs. What will be the return on investment? 13.65%, 13.75%, 13.85% या फिर 13.95%। सॉल्व कीजिए बहुत आराम से, अभी एक मिनट आपको दिया जाएगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए।
अगर आपको ऐसा लगा करे कि भाई आपको किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ज़्यादा टाइम चाहिए तो आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखिएगा भाई टोटल आपको दो घंटे के अंदर अंदर ही पूरा पेपर कंप्लीट करना है, ठीक है ना। कभी आप पॉज करके एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करते रहें और टाइम आपका निकल जाए, तो इसका ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the ratio is used for long term solvency position of the company? Current ratio, liquid ratio, debts turnover ratio या फिर debts to equity ratio. Used for long term solvency position of a company. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए फिर से आपके पास है a pair of questions, question number 59 और 60। Which of the following is not a capital receipt? Building fund, legacy, life membership fee और सब्सक्रिप्शंस। क्वेश्चन पढ़ने के बाद कमेंट सेक्शन में हमें बताइएगा कि इस किस चैप्टर का क्वेश्चन आपको लगता है। और क्वेश्चन नंबर 60 है, general reserve is created from capital profit, revenue profit, only profit या फिर by sale of assets. General reserve is created from.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 61 है, as per section 37 of Indian Partnership Act 1932, the executors would be entitled at their choice to the interest calculated from the date of death till the date of payment on the final amount due to the dead partner at dash percent per annum. 7, 4, 6 या फिर 12। क्वेश्चन पढ़ के बताइएगा किस चैप्टर का आपको लगता है। बहुत ही आसान और छोटा सा क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number 62 is patents, copyrights and trademarks are current assets, fixed assets, tangible assets या फिर investments. Patents, copyrights and trademarks are current assets, fixed assets, intangible assets या फिर इन्वेस्टमेंट्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Again we have a pair of questions. The sales income, cash and credit both, of a business during a given period is called transactions, sales return, turnover या फिर परचेज रिटर्न। और 64 है, when shares are forfeited, capital account is debited by forfeited amount, called up amount, paid up amount या फिर अमाउंट ऑफ कैपिटल रिजर्व।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 65 है, average profits rupees twenty thousand, normal profits rupees five thousand, calculate the value of goodwill on the base of 3 years purchase of super profits. A है 45,000 रुपीज, बी है 40,000, C is 60,000 and D is 10,000. Average profits given है, नॉर्मल प्रॉफिट्स गिवन है और वैल्यू निकालनी है 3 years purchase of super profit पे। चलो 10 सेकंड आपके पास, बस इतनी ही देर का क्वेश्चन है, जल्दी से come on. Very good, solve हो गया, सॉल्व हो गया, सॉल्व हो गया, वेरी गुड। चलो बहुत शानदार, चलो बेटा वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 66 है, if current ratio is 2.5, quick ratio is 1.5, net working capital is 60,000 rupees, the value of current liability will be. सब हटा के बहुत मुश्किल से 20 से 25 सेकंड लगने चाहिए आपको इसको सॉल्व करने के लिए, तो ज़रा मेहनत कीजिए और जल्दी से इसका जल्दी से आंसर निकालिए। वेरी गुड, चलो very good, very good, 10 seconds more, come on, बहुत ही इजी क्वेश्चन। चलो बेटा हो गया, जल्दी बताओ। ठीक है ठीक है ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड। चलो अच्छा एक काम करो, 10 सेकंड और ले लो। चलो ठीक है, जल्दी करो। चलो वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 67 है, A and B are partners sharing profits in the ratio four is to one. A surrenders 1/4 of his share in favour of C and B surrenders 1/2 यानी कि half of his share in favour of C, a new partner. What is the sacrificing ratio? 1:2, 1:3, 2:1 या फिर 3:1। चलो 20 सेकेंड्स, चलिए देखते हैं 20 सेकेंड्स में कौन कौन सॉल्व कर पाएगा। देखो जो क्वेश्चन जितनी देर का होगा ना मैं आपको बता दिया करूंगा, फिर आप देखना इतनी देर में आपने सॉल्व किया है नहीं किया, ठीक है ना।
चलो ऐसा करो टेन सेकेंड्स और ले लो, ठीक है ना, जल्दी सॉल्व करके दिखाओ कितना आंसर आया। चलिए बेटा चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है the minimum subscription as prescribed by SEBI against the entire issue is. Minimum subscription prescribed by SEBI 95%, 90%, 5% या फिर 25%। चलिए जल्दी सॉल्व कीजिए इसको, ANSWER KEY में लिख लें जल्दी से, जिन लोगों ने लिख लिया हो जल्दी से बताइए मुझे। देखिए ऊपर जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ जितने लोग कनेक्टेड हैं उतने लाइक्स नहीं हैं। जल्दी से बेटा, बहुत मेहनत से आपके लिए पेपर बनाया है, एक एक लाइक तो बनता है, जल्दी से। Very good very good, come on, माशाल्लाह माशाल्लाह, वेरी गुड। चलो आगे चलते हैं बेटा। चलिए दो क्वेश्चन फिर से हमारे पास हैं। क्वेश्चन नंबर 69 है, while preparing the annual financial statements the balance of outstanding rent account should be treated as the balance of a dash. Nominal account, real account, deferred expense account या फिर personal account. Balance of outstanding rent. और क्वेश्चन नंबर 70 है, what is the ideal quick ratio? One is to one, two is to one, one is to two या फिर थ्री इज टू टू। चलिए जल्दी से देखिए बेटा, सॉल्व कर लें आराम से, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, सोच लें आराम से। आउटस्टैंडिंग रेंट अकाउंट कौन सा होगा? नॉमिनल, रियल, डेफर्ड एक्सपेंस या फिर पर्सनल। और क्विक रेशो का आइडियल रेशो कितना होना चाहिए? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 71 है, if the goodwill raised at the time of retirement of a partner is to be written off, then the capital account of the remaining partners is debited in new profit sharing ratio, old profit sharing ratio, capital ratio या फिर सैक्रिफाइसिंग रेशो।
If goodwill raised at the time of retirement of a partner is to be written off, then the capital accounts of the remaining partners is debited in new profit sharing ratio, old profit sharing ratio, capital ratio या फिर sacrificing ratio। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए दो क्वेश्चंस फिर से आपके पास हैं। क्वेश्चन नंबर 72 है, ratio provides a dash measure of a company's performance, definitive, gross, relative या फिर क्वांटिटेटिव। और 73 है, which of the following program of M S Office is most helpful in generating balance sheet, M S Word, M S PowerPoint, M S Excel या फिर ऑल ऑफ द अबव। यहाँ पर एम एस की फुल फॉर्म जो है वो आपको बतानी है कमेंट सेक्शन में जल्दी से, और दोनों ही क्वेश्चंस को सॉल्व भी करना है। आराम से सॉल्व कर लीजिए। उसके बाद क्वेश्चंस कंप्लीट होने के बाद आपको की प्रोवाइड की जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 74 है, payment of income tax is shown as operating activity, investing activity, financing activity या फिर none of these. Payment of income tax. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 75 है, IC limited forfeited 160 shares of rupees 10 each on which the holder had paid only the application money of rupees 2 per share. Out of these, 40 shares were reissued to Mr. Y as fully paid for rupees 9 per share. The gain on reissue is rupees 320, rupees 160, rupees 40 या फिर none of these.
सॉल्व कर ले आराम से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए दो क्वेश्चंस फिर से आपको दिए जाते हैं भाई। Functions of management does not include planning, staffing, cooperating या फिर कंट्रोलिंग। और दूसरा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, Henri Fayol was a dash, social scientist, mining engineer, accountant या फिर प्रोडक्शन इंजीनियर। बहुत ही इजी क्वेश्चंस हैं, मुझे लगता है काफ़ी सारे लोगों ने तो कर भी लिया होगा। चलिए पाँच सेकंड और हैं आपके पास। चलो बहुत बढ़िया बेटा, चलो आगे चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, technique of mental revolution is based on the principle of harmony not discord, science not rule of thumb, principle of authority and responsibility या फिर all of the above. Technique of mental revolution. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलो भाई फिर से दो क्वेश्चंस आपके पास हैं। The term disinvestment is related to liberalisation, privatisation, globalisation या फिर all of the above.
और दूसरा क्वेश्चन है, FERA was replaced by dash, F R M A 2000, N I R M A 1996, H E M A 1998 या फिर F E M A 1999। फर्मा, निरमा, हेमा या फिर FEMA. FERA was replaced by dash. FERA की फुल फॉर्म जल्दी से टाइप कीजिए कमेंट सेक्शन में, और जो भी इसका आंसर है इनमें से उसकी फुल फॉर्म भी आप लोग टाइप कीजिए जल्दी से कमेंट सेक्शन में। और हम चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। स्टैंडिंग प्लान क्या होता है भाई? Stands as an example for others, recurring plan, discarded after use या फिर all of the above. Standing plan, question number 81। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 82 है, a tall organisational structure has a dash, narrow span of management, wide span of management, no span of management या फिर less levels of management. Tall organisational structure, narrow, wide, no या फिर लेस लेवल्स। आराम से सोच लीजिए, जल्दी अपने आंसर्स को मार्क कर लें अपनी आंसर शीट पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए भाई, दो क्वेश्चंस आपके पास हैं। To know the emotions and values of the candidates dash test is conducted, intelligence, trade, personality and aptitude. Question number 84 है, respect and recognition is a part of dash, physiological needs, social needs, safety needs या फिर एस्टीम नीड्स। दो क्वेश्चन है आपके पास, क्वेश्चन नंबर 83 और 84।
क्वेश्चंस को सॉल्व कर लें, उसके बाद ANSWER KEY आपको दी जाएगी। अपने इनकरेक्ट आंसर्स को काटते जाइएगा और बाद में देखिएगा कितने आपने करेक्ट आंसर किए हैं, और हर चार इनकरेक्ट आंसर्स के बदले में एक नंबर माइनस करने के बाद हमें बताइएगा कि आपका कितना स्कोर हुआ। और अगर किसी को कैलकुलेट करने में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिएगा अपनी ANSWER KEY, मैं चेक कर दूंगा उसको, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, management by exception refers to controlling significant deviations, focus on key result areas, check on each and every activity, या फिर keep a control on everything. Management by exception, question number 85, controlling significant areas, focus on key result areas, check on each and every activity, keep a control on everything. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 86 है, if return on investment is less than the rate of interest then company must prefer equity, debt, both A and B या फिर none of these. If return on investment is less than the rate of interest then company must prefer equity, debt, both A and B या फिर नन ऑफ these. जल्दी से सॉल्व कर लें, इंशाल्लाह दो घंटे से पहले ही आपको फ्री कर दिया जाएगा और मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छा परफॉर्म भी करने वाले हैं। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जल्दी से। Question number 87, question number 87 और 88, SEBI is also called as watch bull of stock exchange, watch bear of stock exchange, watch dog of stock exchange या फिर नन ऑफ द अबव। और क्वेश्चन नंबर 88 है, right issue, in right issue shares are issued to general public, existing share holders, institutes only या फिर नन ऑफ दीज। दो क्वेश्चंस आपके पास हैं, 87 और 88।
जल्दी से इनको सॉल्व कर लें। SEBI is also called as. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बेटा। चलिए भाई फिर से आपके पास दो क्वेश्चंस हैं, 89 और 90। One of the element of marketing mix as classified by McCarthy are trademark, promotion, brand mark या फिर प्रोटेक्शन। और दूसरा क्वेश्चन आपके पास है question number 90, rights of consumer are protected under CPA 1988, CPA 1986, CPA 1982 और CPA 1984। CPA की फुल फॉर्म भी बता दीजिएगा जल्दी से, सॉल्व कर ले आराम से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बेटा। The price elasticity of demand equal to 1 for a demand curve which is dash, horizontal line, vertical line, rectangular hyperbola या फिर downward moving line. Price elasticity of demand equal to 1, A, B, C या फिर डी। जो भी सही आंसर है उसको जल्दी से मार्क कर लें अपनी आंसर शीट पर, और हम चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 92 की तरफ।
क्वेश्चन नंबर 92 है, the price below which the seller will refuse to sell any quantity of a commodity is called accurate price, minimum price, border line price या फिर reserve price. The price below which the seller will refuse to sell any quantity of a commodity is called accurate price, minimum price, borderline price या फिर reserve price. The seller will refuse to sell any quantity of a commodity. चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 93 देखते हैं भाई। If the percentage increase in the quantity demanded is smaller than the percentage fall in price of a commodity, then price elasticity is equal to 1, greater than 1, smaller than 1 या फिर 0। Percentage increase in quantity demanded is smaller than the percentage fall in the price. Price elasticity पूछी गई है भाई, क्या होगी? Equal to 1, greater than 1, smaller than 1 या फिर 0। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 94 और 95, ये दो क्वेश्चंस आपके पास हैं भाई। The consumer is in equilibrium at a point where the budget line dash is above an IC, is below an IC, is tangent to an IC या फिर कट्स एन आईसी। और दूसरा क्वेश्चन है भाई, automobile industry is an example of monopoly, perfect competition, oligopoly या फिर नन ऑफ द अबव। सोच लें आराम से, दो क्वेश्चन आपके पास हैं। माशाल्लाह पूरी मेहनत आप लोगों ने की है, अब बस पेपर ख़त्म होने वाला है, एंड तक आप लोग पहुंचने वाले हैं। 4-5 क्वेश्चंस और रह गए हैं और फिर रहेगा रिजल्ट का इंतज़ार। जितना आपको उतना ही मुझे, क्योंकि जितनी मेहनत आप लोगों ने की है फरवरी से लेकर आज तक 10 महीने से हम लोग इसी चीज़ की प्रैक्टिस कर रहे हैं कि भाई B.Com Entrance का एग्ज़ाम आपका किस तरह से क्रैक करवाया जाए। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The question is high powered money consist of dash currency and coins held by the public, currency cash reserve with bank and demand deposits, currency and demand deposits या फिर currency held by the public. High powered money consist of dash. चलिए बेटा आगे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 97 है, the fraction of deposits that commercial banks must keep with RBI is called SLR, CRR, OMR या फिर SIBOR। The fraction of deposits that commercial bank must keep with RBI. ये जो ऑप्शंस हैं अगर आप इनसे वाकिफ़ हैं तो इनकी फुल फॉर्म जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताते हुए चलिए। और हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 98 की तरफ। देखते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 98 हमसे क्या कह रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 98 है, the term LIBOR stands for legal interbank offered rate, largest international bank of Russia, London interbank offered rate या फिर none of the above. The term LIBOR, L I B O R, LIBOR stands for, जल्दी से बेटा इसको सॉल्व कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नाइन्टी नाइन्थ क्वेश्चन हमारे पास है, what will be the value of multiplier if entire additional income is converted into additional consumption. Entire additional income is converted into additional consumption. Infinity, 0, 1 या फिर 5। वैल्यू ऑफ मल्टीप्लायर, मल्टीप्लायर को किससे डिनोट करते हैं हम, जल्दी बताइए बेटा कमेंट सेक्शन में।
जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए और बताइए कि if additional income is converted into additional consumption then what will be the value of multiplier? Infinity, 0, 1 या फिर 5। चलिए लास्ट और फाइनल क्वेश्चन जल्दी से देख लेते हैं। चलिए भाई लास्ट क्वेश्चन हमारे पास है, remittance from a relative working abroad are included in national income, not included in national income, transfer payments या फिर both B and C. Remittance from a relative working abroad are A, B, C या फिर डी। पूरे लॉकडाउन आप लोगों ने जो मेहनत की है उसका रिजल्ट अब आपके सामने आने वाला है। आज के पेपर से ही इतना अंदाज़ा आपको हो जाएगा कि आपकी जो मेहनत थी वो कहाँ तक सफल हो रही है। और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि सभी का पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, आज का भी, और इंशाअल्लाह जो एक्चुअल आपका पेपर होगा B.Com Entrance का वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। तो चलिए अब सभी लोग अपनी आंसर शीट जो है अपने हाथ में उठा लीजिए और एक पेन अपने हाथ में रखें। आप लोगों के सामने हम लेकर आते हैं आपकी ANSWER KEY और उसके बाद आप उसको मैच करते हुए चलिए। चलिए मैच करते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर 1 का A, 2 D, 3 B, 4 D, 5 D, 6 C, 7 B, 8 B, 9 A, 10 B, 11 B, 12 B, 13 A, 14 B, 15 B, 16 C, 17 D, 18 B, 19 B, 20 C, 21 C, 22 B, 23 A, 24 A, 25 B, 26 D, 27 B, 28 D, 29 A, 30 A, 31 C, 32 C, thirty three B, thirty four C, thirty five D, thirty six D, thirty seven C, thirty eight A, thirty nine B, forty C, forty one C, forty two A, forty three B, forty four A, forty five A, forty six B, forty seven C, forty eight B, forty nine C, fifty B, fifty one A, fifty two B, fifty three A, fifty four B, fifty five B, fifty six C, fifty seven B, fifty eight D, fifty nine D, sixty B, sixty one C, sixty two C, sixty three C, sixty four B, sixty five A, sixty six B, sixty seven C, sixty eight B, sixty nine D, seventy A, seventy one A, seventy two C, seventy three C, seventy four A, seventy five C, seventy six C, seventy seven B, seventy eight A, seventy nine B, eighty D, eighty one B, eighty two A, eighty three C, eighty four D, eighty five A, eighty six A, eighty seven C, eighty eight B, eighty nine B, ninety B, ninety one C, ninety two D, ninety three C, ninety four C, ninety five C, ninety six B, ninety seven B, ninety eight C, ninety nine A और लास्ट में हंड्रेड जो आपका क्वेश्चन है उसका करेक्ट आंसर है डी। अब आप लोगों को करना क्या है कि आप लोगों ने जो मार्किंग्स की हैं अपनी आंसर शीट पर उसके अकॉर्डिंग जल्दी से चेक कर लें किसका कितना स्कोर आ रहा है और जल्दी से हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। I hope आप सभी ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया होगा। गुड लक आप सभी को अपने एंट्रेंस के एग्ज़ाम के लिए। बेस्ट ऑफ लक। मिलते हैं आप सभी लोगों से इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में। Thanks for watching.